हेलो ही नमस्कार दोस्तों टेकी विशाल चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो के अंदर मैं आप सभी को वट्सेप की 5 ऐसी कमाल की धांसू ट्रिक्स के बारे में बताऊंगा जो आप सभी के काफी ज़्यादा काम आजाएंगी अगर आप लोग अपने मोबाइल फोन में डेली राफ में वाट्सेप को यूज करते हैं और दोस्तों पांच होगी पांच लोग ट्रिक बिल्कुल नहीं है और आप सभी को बिल्कुल भी इनके बारे में नहीं पता और आप लोग अपने मोबाइल फोन में रोजाना वाट्सेप को यूज करते हैं तो अगर आप लोग भी अपने मोबाइल फोन में रोजाना वाट्सेप को यूज करते हैं तो ये ट्रिक आप सभी के काफी ज़्यादा काम आ जाएंगी देखी दोस्तों इस वीडियो में मैं आप सभी को 5 अलग-अलग ट्रिक बता रहा हूँ चाहता तो मैं यहाँ पे एक वीडियो अलग-अलग ट्रिक की बना देता तो यहाँ पे मैं 5 वीडियो बना पाता लेकिन दोस्तो मैं आप सभी के लिए एक वीडियो में ही पांच ट्रिक बता रहा हूँ ताकि आपका नेट और आपका टाइम विल्कुल भी वेस्ट ना हो लेकिन दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप से भी कुछ बात बताना चाहूँगा दोस्तो देखिए आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब तो करके रखा है लेकिन दोस्तो सब्सक्राइब के बराबर में घंटी आती है क्यूंकि दोस्तो देखिए एक वीडियो बनाने में मुझे बहुत मेनत लगती है और आपके पास वेडियो ना पोंच पाया तो यार बहुत बुरा लगता है कि आप लोग उश वीडियो को ना देख पाए इतनी महनत से मैं आप से भी के लिए वीडियो बनाता हूं लेकिन दोस्तों वो वीडियो आपके पास नहीं पहुंच पाती तो यार बहुत बुरा लगता है कि आप लोगों के लिए वीडियो बनाओ और आप इस वीडियो को ना देख पाओ तो यार वीडियो बनाने का कोई फायदा नहीं होता तो जिस्वी भाई ने यार चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है लेकिन कि नोटिफिकेसन बैल को ओन नहीं कर रखा तो मैं आपसे हांथ जोड़ कर बहुत बड़ी बिंति करता हूँ कि आनोटिफिकेसन बैल को ओन कर लो अगर पहले से चोटा सा काम आप लोग कर लिजे, मेरे को बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिल जाएगा, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है, जो ट्रिक्स में आप सभी को बताऊंगो, पसंद आते हैं, तो आप लोग प्लीज वीडियो के नीचे इस लाइक के बटन को दबा कर इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, ताकि मेरे को सपोर्ट मिले, और मैं आप सभी के लिए इतनी अच्छी और कमाल की वीडियो आगे भी आप सभी के लिए बनाता रहूं, तो चले दोस्तों जादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, यहीं से हम वीडियो को स्टार्ट करत तो गाइज देखें, आप लोग इस तरीके से अपने फ्रेंड के यहाँ पर स्टेटस देखते थे, तो उसके पास एक नोटिफिकेशन चला जाता था कि आपने उसका स्टेटस देख लिया है, इस से उसको पता चल जाता था कि किस-किस व्यक्ति नहीं उसका स्टेटस कि आपके फ्रेंड को पता भी न लगे कि आपने उसके स्टेटस देख लिया है, तो यहाँ पर आपको करना क्या है, इसके बाद आपको थूड़ा नीचे आने नीचे आएंगे, तो यहाँ पर आप से भी को एक सैटिंग मिलेगी, जहाँ पर लिखा है रीड रिसीव, तो यहाँ पर इसको आपको अंचेक कर देना है कुछ इस तरीके से, अब दोस्तों आप लोग अपने फ्रेंड की जितने भी यहाँ पर आप लोग वाटसेप के स्टेटस देखिए, और उसको बिल्कुल पता ने लगेगा, उसके पास नोटिफिकेसन नहीं जाएगा कि आपने इसके वाटसेप स्टेटस को देख लिया है, तो यह ट्रिक आपके वाटसेप में हैं, लेकिन इसके बारे में बहुत थम लोग जानते हैं, तो आप लोग इसका यूज जरूर करना, अब देखिए दूस्तों मैं आप से भी को दूसरी ट्रिक बताता हूँ, ये भी आप से काफी ज़्यादा हेलफुल रहेगी, अब आप लोग अपने फ्रेंड के साथ यहाँ पर वाटसेप पर हाइलो करते हैं, मैसिजिंग करते हैं, चैटिंग करते हैं, और आपके फ्रेंड यहाँ पर आपको भी हाइलो करते हैं, कुछ लोग यहाँ पर ऐसे होते हैं, कि आपक यह message देख लेते हैं लेकिन आपको वो reply नहीं करते जैसे कि आपके message उसने scene कर ली लेकिन आपको यहाँ पर reply नहीं करेंगे और क्या पाता उसने read receive वाली setting off करके रखियो जिससे की आपके पास blue tick ना आए तो ग्याइस यहाँ पर आपको करना क्या है यहाँ आप सभी को इस तर यहाँ से उसने ODA को इस तरीकी से play कर दिया तो आपके पास यहाँ पर blue tick आ जाएगा तो यह भी काफी helpful trick है अगर आप लोग whatsapp यूज करते हैं तो आप लोग इस तरीके से अपने friend को यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि आपकी message वो देख रहा है लेकिन आपको ignore कर रहा है तो यह यह भी काफी useful trick है आप लोग इसका use जरूर करना तो दोस्तों जो मैं आप सभी को अगली trick बताऊंगा वो आप सभी के काफी ज़्यादा helpful हो जाएगी देकि हम लोग whatsapp पे अपने friend के साथ बाते करते हैं हमारी girlfriend भी होते हैं हमारे boyfriend भी होते हैं और हम लोग उनसे whatsapp पे बात ब्लोक कर रहा है या फिर नहीं करा अगर उसने ब्लोक कर आया तो यहां पर दोस्तों आप लोग उससे phone करके कह सकते हैं कि आपने मुझे ब्लोक क्यों किया अगर उसने ब्लोक नहीं करा तो यहां पर आप लोग टेस्ट कर सकते हैं अगर आपको थोड़ा बहुत सके तो कैस कफी अच्छी बात है उस व्यक्ति ने आपको यहाँ प назад नहीं किया अगर व्यक्ति यहाँ पे डैड नहीं होता तो समझ लीजे। उसने आपको ब्नोग करके रगा है और फिर आप लोग उसको कोसिस कीजिते-स से कोर्सिजिए कि मेर को अनबलोग कर दिजेएgel काफी कमाल की ट्रिक है आप लोग इसकी मदस से पता लगा सकते हैं कि सामने वाले ने आपको ब्लोग करा है या फिर नहीं करा तो चलिए दोस्तों अपनी नेक्स्ट ट्रिक की तरफ आगे बढ़ते हैं तो दोस्तों हमारी अगली ट्रिक आप से भी कुछ काफी ज़्यादा है पुल होने वाली है तो देखी कभी कभी क्या होता है कि हमारे कुछ फ्रेंड होते हैं और हम उनका नंबर सेव करके रखते हैं लेकिन दोस्तों हमें डाउट रहता है कि यार इसने हमारा नंबर सेव किया या फिर नहीं करा और हम लोग तो उनका नंबर सेव कर लेते हैं ले कोई बंदा ऐसा होगा जो अपने वाइटस के फीचर को ना अपलाई करता हो कोई कबार ही ऐसा होगा लेकिन सब लोग यहाँ पे WhatsApp के feature को apply करते हैं तो यह भी बहुत useful trick थी आप लोग इसका use जरूर करना अगर आपको यहाँ पर doubt की सामने वाले ने आपका number save किया है या फिर नहीं किया है दोस्तो हमारी अगली trick जो है वो है WhatsApp गुरूप को लेकर अब यहाँ पर आप लोग अगर WhatsApp को use करते हैं तो यहाँ पर आप लोगों का WhatsApp पर गुरूप भी होगा यहाँ पर आपका college का गुरूप होगा या पिर आपके दोस्तों का गुरूप होगा जहाँ पर आपसे भी के पास जैंडे से आको वह पर फिppo है कि यहां पर औप एगांगी कलिक करना आशटीन के सामने काफी सारी सारी ओर सैटिंग करना है US के बात दोस्तों यहाँ पर आप सब्सक्राइक क्रण में किलिक करना के बेन यहां पर कोई मैसिज नहीं कर पाएगा क्योंकि यहां पर आपने इस तरीके से सेटिंग कर दी है कि यहां पर आप आप लोगी जो एड मीन है यहां पर वही बांदा यहां पर अजब कावी जहां पर आपने यह कर दो दो आप जूरा है यहां पर आप लोगकर और आप्रो दोग।